एक ऐसे व्यक्तित्व जिनके परिवार में किसी को राजनीती का रह तक नहीं आता था बच्चपन गरीबी और अभाव में भी था लेकिन जुनून था, समझ थी, पढ़ने का जज़बा था और मन में भारत मा के लिए था सच्चा प्रेम जीवन ने उनके सामने जो भी परिस्थी थी रखी वे उसमें से खुद को ढालते चले गए नाम है नरेंद्र दामुदर्दास मोधी बच्पन ने रेल के डिब्बो में चाय बेचनी हो या फिर हिमालय की कंदराओं में तपस्या या फिर बड़े होकर राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग के प्रचारक से लेकर राजनीती में भारतिय जनता पार्टी में विभिन पदों की जिम्मेदाली मोधी जी का एक ही लक्ष था सेवा और जब पार्टी ने मोधी जी को गुजरात की बागडोर सौपी तो वो जुट कैए अपने लक्ष सेवा की पूर्ती में एक निश्ट भाव से सेवा का ही पनिणाम था कि एक के बाद एक चुनाव में भारतिय जनता पाटी जीतती रही। गुजरात प्रगती के पत पर आगे बढ़ता रहा। दोस्तों माना कि अंधेरा गना है, माना रात अंधेरी हैं अंधेरा गना है, लेकिन यारों दिया जलाना कहां मना है अब समय था भारत का भाग्य बदलने का और उस संकल्प की पूर्ती का जिसके लिए जनता ने दो हजार चौधा में देश की बागडोर स्वापी श्री नरिंद्र मोधी के हाथों में मा भारती की सेवा में तन मन और जीवन कैसे अर्पित किया जाता है, गरीबों की सेवा कैसे की जाती है, अंत्योदय के लक्ष की प्राप्ती कैसे होती है, देश की असंख्य जरूरतों की पूर्ती कैसे होती है, देश ही नहीं पूरी दुन्यों में देखा भारत मा के सक्चे सपूर प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी की कार्य शैली की धमक यही वज़य थी कि 2019 के लोकसभाचनाओं में पहले से भी ज्यादा समर्थन के साथ जनतान देश की कमान श्री नरिंद्र मोदी के हाथ में सौपी है और अब मोदी जी का लक्ष है देश की आकांग्षाओं की पूर्ती का जिसके दिल में बस जनता की सेवा और उसका ही हित सर्वोपरी हो एक भारत श्रेष्ट भारत के संकल्प की पूर्ती की चिंता हो ऐसे सक्चे सेवक का इतिहास रचना निश्चित है मा भारती के सक्चे सपूत और करोडों युवाओं के प्रेरणा स्त्रोत प्रधानमंतरी श्री नरेंद्र मोधी को भाजपा परिवार की तरफ से जन्म दिवसकी कोटी-कोटी शुपकावनाई झाल